नमस्कार, आप देख रहे हैं Samay Sakshya, मैं हूं हरीश खनेड़ा। आज की खबर की शुरुआत करते हैं। खबर है चमोली से, जहां पे बहुत बड़ी तबाही का मंजर देखने को मिला है। रेणी घाटी वो घाटी है जहां से पर्यावरण के लिए एक नई सोच पैदा हुई थी। चिपको आंदोलन, गौरा देवी का गांव है, उस गांव के पास में ही एक ग्लेशियर है जो टूट करके जो ऋषिगंगा में गिर गया था और उसके बाद जो आसपास के जो डैम थे, जो जल परियोजनाएं बन रही थी, उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, टूट गए थे और उसके बाद एक तबाही का बहुत बड़ा मंजर देखने को मिला। इस पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ अभिजय नेगी हैं, अधिवक्ता हाईकोर्ट के। उनसे बात करते हैं कि क्या-क्या कुछ इसमें खास रहा है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी स्टडीज़ और किया है, चाहे वो रेणी घा रेणी घाटी हो या फिर डैम की हो। एक कुंदन सिंह की अपील को लेकर के उन्होंने काफ़ी उस पर काम किया है। तो आइए उनसे बात करते हैं। स्वागत है सर आपका Samay Sakshya में समय देने के लिए।
धन्यवाद।
सर, जिस तरह से जो डैम बना था और डैम को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, काफ़ी हद तक काफ़ी मजदूर और काफ़ी जो कर्मचारी थे डैम के, वो लापता होने की बात अभी तक हो रही है। हालांकि सरकार की भी जो रवानगी है तमाम हो चुकी है। तो अभी किस तरफ से देखते हैं आप, कैसे देखते हैं कि जो डैम को जो डैम से जो ग्लेशियर से जो नुकसान हुआ है, वो डैम टूटा है, क्या वजह रही होगी इसकी?
देखिए, ग्लेशियर के जब टूटने की सुबह खबर आई तो कुंदन सिंह जी, जो एक जनहित याचिका कुंदन सिंह ग्राम प्रधान रेणी द्वारा योजित की गई है माननीय उच्च न्यायालय में, और संग्राम सिंह जी, अन्य ग्रामीण जो हैं उस पूरे क्षेत्र के, उनकी ओर से कांटेक्ट आया और उन्होंने मुझे भी इस बात की सूचना दी है कि वहाँ पर काफ़ी भारी तबाही हुई है और कुछ गांव के लोग भी लापता है। और ऋषि गंगा पावर प्रोजेक्ट, जो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर चल रहा एक पावर प्रोजेक्ट था, अब तो था ही बोलना पड़ेगा उसके लिए उनकी सूचना के मुताबिक, वो पूरी तरह ध्वस्त हो गया है। तो देखिए, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व एक पर्यावरण के दृष्टिकोण से एक सेंसिटिव एरिया है और वो बहुत सुंदर क्षेत्र में आता है। और जैसा आपने कहा ही है कि रेणी गांव में ही गौरा देवी जी वहीं से थी, उन्होंने चिपको आंदोलन की वहीं से शुरुआत की थी। ऋषिगंगा पावर प्रोजेक्ट में ये पहला हादसा नहीं है, इससे पहले भी उस पावर प्रोजेक्ट में 2016 में जो है इसी तरीके की, इतनी तो नहीं बट इसी तरीके की एक तबाही आई थी। कुंदन सिंह जी ग्राम प्रधान और अन्य ग्रामीणों द्वारा एक प्रयास किया गया था 2019 में माननीय उच्च न्यायालय के समक्ष, जब वो सारे तथ्य लेकर अपनी ओर से आए थे। ज़्यादातर लोग रेणी गांव के शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटी से आते हैं। उन्होंने सारे कागज़ इकट्ठे करे थे और वो नैनीताल आए थे अपना सब अपनी रिसोर्सेज मिलाकर, धन मिलाकर, और उन्होंने माननीय उच्च न्यायालय के सामने जो रिट याचिका दाखिल की थी उसमें उन्होंने कहा था कि ऋषिगंगा पावर प्रोजेक्ट ने उनके पूरे क्षेत्र को पर्यावरण के दृष्टिकोण दृष्टिकोण से अनस्टेबल कर दिया है। फोटोग्राफ लगाई थी कि कैसे उनके विलेजेस ही हिल रहे हैं, घर हिल रहे हैं, वहाँ ब्लास्टिंग एक्टिविटी हो रही है जिससे बहुत समस्या हो रही है, जो मलबा डिस्पोजल हो रहा है, मक डिस्पोजल, वो गलत तरीके से हो रहा है, जंगली जानवर हर ब्लास्ट सुनकर भागकर गांव में आ जाते हैं, और साथ साथ जो कस्टमरी राइट्स थी ग्रामीणों की, जैसे गौरा देवी एक मार्ग इस्तेमाल किया करता किया करती थी जंगल में जाने के लिए, उस मार्ग को भी उस पावर प्रोजेक्ट कंपनी द्वारा बंद कर दिया गया था और शासन प्रशासन की ओर से ग्रामीणों की कोई मदद नहीं हो रही थी। ये सब चीज़ें जो है माननीय उच्च न्यायालय के समक्ष उन्होंने एक जनहित याचिका के माध्यम से बताया था। उस जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए जून 2019 में ही माननीय उच्च न्यायालय ने एक स्टे ऑर्डर पास किया था कि ऋषिगंगा पावर प्रोजेक्ट किसी भी तरीके की ब्लास्टिंग एक्टिविटी नहीं कर पाएगा। और उसी के कुछ दिन बाद एक और ऑर्डर पास किया था जिसमें सरकार को निर्देशित किया गया था कि मक डिस्पोजल ढंग से हो और एक्शन लिया जाए अगर मक डिस्पोजल ढंग से नहीं हो रहा है। अब न्यायालय अपने स्तर पे तो ऑर्डर ही पास कर सकता है और ग्रामीणों ने भी अपने स्तर से वो काम किया जो प्रशासन को खुद ब खुद करना चाहिए था, उन्होंने इस बात को हाईलाइट किया। लेकिन शासन की ओर से जैसा प्रतीत होता है ग्रामीणों की बातों से कि जो है ज़रूरी कार्रवाई नहीं की गई और इसलिए आज जो हुआ है, भले ही ग्लेशियर टूटने से हुआ है और सीधे तौर पर अभी हम बहुत बहुत प्रारंभिक स्टेज पर हैं, कहना बहुत मुश्किल है ये क्यों हुआ है, लेकिन सर्टेनली अगर आप ग्लेशियर की तलहटी में ब्लास्टिंग कर रहे हैं तो आप इसी तरीके की एक आपदा को जो है निमंत्रण दे रहे हैं। और उसके साथ साथ अगर आप माननीय न्यायालय के भी आदेशों को नहीं पालन कर रहे हैं तो आपने कहा सरकार वहाँ रवाना हो गई है तो होती रहेगी, ऐसी रवाना ही होती रहेगी, फिर जहाँ जहाँ ऐसी चीज़ें होंगी वो रवाना होते रहें। प्रिवेंशन पर फोकस करना चाहिए। और हमारे ग्रामीण लोग जो दूर से आकर ये सारी बातों को हाईलाइट कर रहे हैं, अगर हम सब लोग समय से उनकी बातों पर विचार करें, उस समय हम ये सारा डिस्कशन करें, तो क्या पता हम ऐसी त्रासदियों को भविष्य में रोकने में सफल हो पाएँ।
तो आप ये भी कह सकते हैं कि जैसे लापरवाही कहीं ना कहीं देखी जा रही है।
जी बिल्कुल देखी जा रही है लापरवाही तो, क्योंकि अगर आप वीडियोस भी देखें तो जिस तरीके से जो सैलाब आ रहा है वो कोई शीतल जल का बिल्कुल स्पार्कलिंग ब्लू वाटर नहीं है। ठीक है, थोड़ी बहुत मिट्टी हो सकती है, लेकिन डेबरी भी लेते हुए आ रहा है वो ऋषिगंगा पावर प्रोजेक्ट का। और कहीं ना कहीं भले ही this stands to scientific correction, I could be wrong, लेकिन सामान्य समझ मेरी यही कहती है कि अगर आप एक ग्लेशियर की तलहटी पर ब्लास्टिंग एक्टिविटी करें तो आप ग्लेशियर को कमज़ोर कर रहे हैं।
देखिए जी, जिस तरह से भी पूरा प्रकरण दिख रहा है उसमें कहीं ये लग रहा है कि जो सरकार की जो मशीनरी है कहीं ना कहीं फेल होती साबित नजर आई, क्योंकि मौसम विभाग की तरफ से जो अलर्ट किए जाते हैं और आपदा प्रबंधन की तरफ से जो अलर्ट किए जाते हैं वो समय रहते हुए नहीं हुआ है।
देखिए, मैं तो समझता हूँ इस मामले में सरकार शायद काफ़ी खुशकिस्मत रही कि ये फरवरी के महीने में हुआ है। आप कल्पना करिए ये जुलाई, अगस्त, सितंबर में होता, जब मानसून अपने चरम पे हो, नदियाँ बहाव में हो और उस समय ऐसा कुछ हो जाता तो शायद तब जैसा हमने 2013 में देखा उसी तरीके का कोई मंजर पूरे उत्तराखंड में दिख रहा होता। लेकिन ये जनवरी में हुआ, इसकी इमीडिएट कॉजेज़ क्या रहे? सरकार फेल के अलावा देखिए शायद पर्यावरण के कंसर्न को उतना सीरियसली नहीं ले रही है। अम, हमें देखना चाहिए कि कहाँ इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज़ हैं, कहाँ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं और कहाँ ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, और जहाँ नहीं होनी चाहिए वहाँ क्या वैकल्पिक और चीज़ें हम कर सकते हैं अपने ग्रामीणों के लिए, वो करना चाहिए। क्योंकि इस पूरी परियोजना का एक आस्पेक्ट ये भी है कि ग्रामीणों को जो है उनकी आ, उनकी सर्विसेज लेकर, उनकी ज़मीनें लेकर जो है उनको आर्थिक रूप से भी वंचित रखा गया। तो ऐसा नहीं है कि इस प्रोजेक्ट के आने से जो है उनको कोई आर्थिक समृद्धि मिली, उनको ना आर्थिक समृद्धि मिली, उनका जो मानसिक चैन है वो भी चला गया, पर्यावरण का दोहन भी हो गया। तो इससे क्या गेन हुआ? सरकार को अपनी विभिन्न परियोजनाओं के बारे में यह सोचना चाहिए ताकि ऐसी चीज़ दोबारा ना हो।
काफ़ी बार ये भी देखा गया है कि जो पर्यावरणविद होते हैं काफ़ी नाराज़ रहते हैं जल विद्युत परियोजनाओं को लेकर, लेकिन एक तरफ हम सरकार की अगर बात करें तो सरकार चाहती है कि हर नदी, हर नाले पर, हर गधेरे पर इस तरह के डैम बने ताकि जो यहाँ का जो पानी है और यहाँ की जो जवानी है काम आ सके, उत्तराखंड के यहाँ के जो नौजवान हैं उनको भी काम मिल सके। तो सरकार कहीं ना कहीं हित में रहती है कि हर जगह पर जिला जो परियोजनाएँ हैं हर ज़िले में वो होनी चाहिए।
देखिए, सरकार जो पर्यावरण को लेकर मापदंड उसी ने निर्धारित करे हैं और जो भारत सरकार के वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने निर्धारित करे हैं उसके अनुरूप तो काम करे, और जो मापदंड भी निर्धारित हैं कि आप जल विद्युत परियोजनाएं बना सकते हैं या आप माइनिंग कर सकते हैं, ये चीज़ें कर सकते हैं, तो जो एक परमिसिबल लिमिट है उनका पालन हो और उन परमिसिबल लिमिट्स को भौगोलिक और पर्यावरण की परिस्थितियों के हिसाब से हम सेट करें। क्योंकि अंत में फिर ऐसी परिस्थितियां जब आ जाती हैं कि एक हादसा हो गया तो ये फिर सारी चीज़ों को धरी की धरी रह जाती हैं, फिर सब एक ये एकेडमिक बात हो जाती है कि इससे क्या लाभ हो सकता है। क्योंकि अगर हमने सरकार को इन सवालों से नहीं घेरा। देखिए, एक्सट्रीम पोजीशंस पर ना भी जाएं, हम वास्तविकता को देखें तो आज उत्तराखंड एक डिज़ास्टर प्रोन स्टेट की हो रखा है। हम कभी भी नेशनल मीडिया में उत्तराखंड की चर्चा इसी से होगी, आज ये फटा, आज ये गिरा, और इसको हम सब लोग जिसे अंग्रेजी में कहते हैं फेट अकम्प्लाई मानते हैं कि ये तो होगा ही क्योंकि हम ऐसे क्षेत्र में हैं। थोड़ा सा हम अपनी एक्टिविटीज़ भी देखें, जैसा मैं आपसे आ, पहले भी कह चुका हूँ कि अगर हम एक ग्लेशियर की तलहटी पे जाकर ज़ोर ज़ोर से ब्लास्टिंग करें तो हम किस चीज़ को निमंत्रण दे रहे हैं। अगर वहाँ पे एक जो है जो पत्तियाँ रखी हुई हैं, लकड़ी है, घी है, हमने सब कम को मिला दिया और एक माचिस की तीली डाल दिया। अब हम सोच रहे हैं हो ये कितनी बड़ी आग लग गई, ये कैसे लग गई, हमने तो एक छोटी सी माचिस की तीली तो जलाई थी, इतनी बड़ी आग थोड़ी ना जलाई थी। तो तैयारी तो हमने उसी सब चीज़ों की करी, तो बैलेंस तो चाहिए ही, संतुलित विकास चाहिए, विकास भी चाहिए। लेकिन जहाँ तक पहाड़ की पानी और जवानी की बात है तो देखिए ये तो बड़ा ही डेडली कॉम्बिनेशन हो गया कि पानी जवानी ले गई जब आई, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। मतलब संतुलित विकास की ज़रूरत है और सरकार को पर्यावरण को सीरियसली लेने की ज़रूरत है।
जैसे कि आज की घटना की हम बात करें तो एक बहुत बड़ा नुकसान रेणी घाटी के लोगों को और जो आसपास के जो लोग हैं उनको हुआ है। जो जल विद्युत परियोजना के अंदर जो लोग काम कर रहे थे उनको काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ, अपने जान माल का भी नुकसान हुआ। सैकड़ों की संख्या में तादाद हो सकती है क्योंकि एक छोटी सी कंपनी में भी काफ़ी मजदूर काम करता है। तो अगर हम बात करें तो वहाँ से जो सैलाब आया है उसको कहीं ना कहीं आगे जो डैम थे उन्होंने कंट्रोल करने में मदद की है, तो क्या मानते हैं आप इस बात को?
देखिए, अगर करी है ये तो एक साइंटिफिक विषय हुआ, उसमें मैं एक्सपर्ट तो नहीं हूँ। अगर करी है तो अच्छी बात है, करी है। लेकिन जो मेरा व्यक्तिगत मानना है कि एक नदी का इकोलॉजिकल फ्लो होता है, तो वो इकोलॉजिकल फ्लो अनइंटरप्टेड होना चाहिए। और एक तरफ हम कह सकते हैं कि डैम ने वो मदद करी है, एक तरफ डैम के डेब्रीज जो टूटता है वही सारा नुकसान भी पहुंचाता है, उसी को जब वो किसी इंसान से टकरा जाता है या पशु पक्षी से टकरा जाता है तो उनकी भी मौत उस डेब्रीज से टकराने से हो जाती है। तो वो सब विषय हैं जिस पर विचार किया जा सकता है। लेकिन इस पर्टिकुलर डैम या ये पावर प्रोजेक्ट इनफैक्ट जो चल रहा था, क्योंकि मैंने भी जाकर व्यक्तिगत रूप से उस पावर प्रोजेक्ट को देखा है, तो वो स्पष्ट था कि ये पर्यावरण के दृष्टिकोण से एक बहुत बुरा प्रोजेक्ट है। ग्रामीणों की उस समय शिकायतें रहती थी कि वो ऐसा ब्लास्ट करते थे कि जंगली जानवर गांव में आ जाते थे डर के। जंगल में ही ऐसा ब्लास्ट हुआ कि भालू आ गया, लेपर्ड आ गया, हिरण आ गया, घोरल आ गई, मतलब इस तरीके के ब्लास्टिंग उनकी रहती थी ऋषि गॉर्ज में। और कहीं ना कहीं ग्लेशियर का टूटना इतनी अजीब सी घटना है ये, वो भी फरवरी में। हम ग्लेशियर टूट गया हो।
कुल मिला के जैसे हिमालय क्षेत्रों के आसपास ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, डैम नहीं बनने चाहिए, तो क्या ये तो जिस तरह से तमाम जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर डैम बन लगातार बन रहे हैं, तो क्या क्या आने वाले समय में क्या इससे नुकसान होने की संभावना है?
देखिए, बिल्कुल है, अगर असंतुलित विकास होगा तो उससे नुकसान होने की प्रबल संभावनाएं हैं ही। और आप इस बात को भी नोटिस करें कि फरवरी में हुआ है, मतलब मैं थोड़ा याद करने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या जनवरी फरवरी में ये सब होता है, मुझे तो स्मरण नहीं है। देखिए, उत्तराखंड में आपदाओं के सीज़न होते हैं। मार्च से शुरू हो जाती है जंगल की आग, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक ये सब चलता है, बाढ़ वगैरह। और कम से कम नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में बर्फ़ से रास्ते ढक जाते हैं, कट जाते हैं, पर ग्लेशियर टूट जाते हैं तो नहीं था अभी तक इस सूची में, क्या पता ये भी शुरू हो गया है अब।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका Samay Sakshya से बात करने के लिए।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
तो ये थे अभिजय नेगी अधिवक्ता हाईकोर्ट, जिनके सीधे तौर पर कहना था कि वो रेणी घाटी एक ऐसी घाटी है जो बिल्कुल हिमालय के नज़दीक है और लगातार कंपनी जो वहाँ पे जल विद्युत परियोजना की जो कंपनी थी वो लगातार वहाँ पर ब्लास्टिंग कर रही थी, जिससे कहीं ना कहीं हिमालय क्षेत्र में कंपन हुई होगी और उसकी वजह से भी एक बड़ा हादसा हुआ है। और हालांकि Samay Sakshya भी इस बात को लेकर काफ़ी दुख जताता है क्योंकि बहुत बड़ा नुकसान इस समय चमोली घाटी के रेणी चमोली ज़िले के रेणी घाटी को पहुंचा है। कैमरा सहयोगी रिंकू के साथ हरीश खंडा, देहरादून।